So hello everyone, I am Ridhiran, you watching Sky Is The Limit. So एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आ रहा है अभी ugc की तरफ से। ugc एक एक्सपर्ट कमेटी बैठा रहे हैं एक इंपॉर्टेंट काम के लिए। आपको पता है कि moocs क्या है, मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज। आपको पता है कि बहुत सारे ऐसे कोर्सेज हैं जिसमें अभी तक moocs एप्लीकेबल नहीं है। बहुत सारे ऐसे आप बोल सकते हैं बच्चे जो कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म का यूज़ ठीक ठाक से नहीं कर पाते। तो एक बहुत ही बड़ा इनिशिएटिव लिया जा रहा है हर एक यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स के लिए ugc की तरफ से। क्या बोला जा रहा है हम लोग इस वीडियो में डिटेल्स जानेंगे। वीडियो हो सकता है थोड़ा लंबा हो, वीडियो को अंत तक देखना। ये वीडियो हर एक यूनिवर्सिटी स्टूडेंट के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। वीडियो को अंत तक देखते रहिए और अगर इस चैनल पर नए तो इस चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल में आपको हर एक university update time to time मिलते रहेंगे। तो चलिए ज्यादा समय न लेते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं।
तो चलिए यहाँ पे क्या बोला जा रहा है वन बाय वन जान लेते हैं। The University Grant Commission UGC has doubled the academic credit limit for online courses to 40% from existing 20%. This means a student can pick subjects relevant to his or her course online using the SWAYAM platform and gain credits for it. Attending these courses will be equivalent to attending physical lectures in a class as per the norms. मतलब यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, यहाँ पे एक्चुअली ये बोला जा रहा है कि ugc एक नया आप बोल सकते हैं रूल चालू कर रहे हैं। वहाँ पे 40% जो आपका एकेडमिक क्रेडिट लिमिट है उसको आप बोल सकते हैं 40% किया जा रहा है, जो कि प्रीवियसली था आपका 20%। यहाँ पे ये भी बोला जा रहा है कि जो स्टूडेंट अपना जो कोर्स वो कर रहे हैं, सपोज पकड़ लीजिए कोई, अ, इलेक्ट्रिकल पढ़ रहे हैं, सपोज पकड़ लीजिए कोई सीएससी पढ़ रहे हैं, तो उसके रेलिवेंट और भी कोर्स वो इस टाइम के अंदर कर सकते हैं, जो कि उनको फ्यूचर के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदा हो सकता है। तो ये यहाँ पे बोला गया है। यहाँ पे और भी बोला गया है to ensure that more students can avail of the benefit of these courses, the UGC has constituted an expert committee that will map existing courses and map them with moocs, uh, which can be constituted for the course. Further, it would also identify areas or subjects which for moocs are not available and hence credit digital content for those courses too. मतलब यहाँ पे बोला जा रहा है क्या, यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि ugc तो पहले एक एक्सपर्ट कमेटी तैयार करेंगे और वहाँ पे moocs का जो जो जगह पे आप बोल सकते हैं खाली है, अभी तक moocs का जो जो कोर्स अवेलेबल नहीं है उसको देखा जाएगा और वो कोर्स को आप बोल सकते हैं डिजिटल कंटेंट क्रिएट करने के लिए यूज़ किया जाएगा, ताकि डिजिटली उसके ऊपर कंटेंट क्रिएट किया जाए और वो कंटेंट हर एक स्टूडेंट्स के पास भेजा जाए जो आप बोल सकते हैं ऑनलाइन क्लासेस या फिर ऑनलाइन कोर्सेज इस टाइम के अंदर नहीं कर पा रहे, तो उनके लिए ये किया जाएगा। ऐसे बहुत सारे ऐसे कोर्सेज थे इंडिया में जिसके लिए ऑनलाइन कोई प्लेटफॉर्म नहीं था ऑनलाइन कोई कोर्स आपको नहीं मिलता था। पर अभी हर एक चीज़ ये एक्सपर्ट कमेटी देखेंगे कि कहाँ पे कोर्सेज बढ़ाना चाहिए, कहाँ पे और भी टॉपिक इंक्लूड करना चाहिए, और वो देख के एक्सपर्ट कमेटी एक नया moocs का लिस्ट तैयार करेंगे जहाँ पे बहुत सारे कोर्स होंगे, बहुत सारा आपका जो भी कोर्स कर रहे हैं वहाँ से आप ऑनलाइन और भी जान सकते हैं और भी सीख सकते हैं। यहाँ पे और भी क्या बोला गया है, in first phase it is proposed to develop 171 undergraduate level moocs courses in 6 subjects: history, political science, commerce, sociology, public administration and anthropology. यहाँ पे और भी बोला गया है, the UGC has asked higher education institutions and academicians across the country to develop high quality moocs in these areas which can be comparable to international standards. मतलब इंडिया का जो हाई आप बोल सकते हैं इंस्टीट्यूशन है, जैसे पकड़ सकते हैं आप आईआईएससी बैंगलोर, जैसे आप पकड़ सकते हैं आईएसआई, जैसे आप पकड़ सकते हैं आईआईटीज, एनआईटीज, यहाँ के जो प्रोफेसर्स हैं उनको बोला जा रहा है कि हाई क्वालिटी का कंटेंट बनाने के लिए moocs के लिए जो कि कंपेरेबल हो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के साथ, और वो हर एक स्टूडेंट को प्रोवाइड किया जाएगा। नया कौन-कौन सा फील्ड यहाँ पे सोचा जा रहा है, history, political science, commerce, sociology, public administration and anthropology, ये सब जो कोर्सेस है ये नया इंक्लूड किए जाएंगे। टोटल 171 कोर्सेज के बारे में ऑलरेडी सोचा गया है अंडर ग्रेजुएट लेवल में, और पीजी के जो स्टूडेंट्स है पोस्ट ग्रेजुएट आपके लिए भी सोचा जाएगा, ऐसा कोई बात नहीं है। और जो इंजीनियरिंग हो गया, बीएससी, बीए, बीकॉम, हर एक स्टूडेंट के लिए किसी भी सब्जेक्ट में आप कर रहे हैं आपके लिए भी बहुत कोर्सेज अभी अवेलेबल होंगे इंटरनेट पे, जिससे आप फ्री ऑनलाइन सीख पाएंगे, ऑनलाइन जान पाएंगे जो आपका इंटरेस्ट है। यहाँ पे और भी क्या बोला गया है चलिए जान लेते हैं। यहाँ पे जो ऑफिशियल नोटिस है वहाँ पे क्या बोला गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लियरली वो बोला गया है। In its official notice, the UGC states, keeping in mind the present situation of COVID-19, the chairman, University Grant Commission has constituted an expert committee to map the existing developed moocs and identify gaps areas where courses need to be developed under SWAYAM as per UGC model CBCS curriculums. मतलब यहाँ पे ये बोला जा रहा है आपका ये सिचुएशन दिमाग पे रखते हुए, एक्चुअली कोविड सिचुएशन इस टाइम के अंदर स्टूडेंट्स को ऑनलाइन कोर्सेज प्रोवाइड करना मैंडेटरी है, और स्टूडेंट्स अच्छे से जान पाए, अच्छे से सीख पाए, इसके लिए और भी कोर्सेज तैयार किए जाएंगे, मैसिव ओपन ऑनलाइन कोर्सेज, जिसको शॉर्ट में हम लोग moocs बोलते हैं। तो ये कोर्सेज तैयार करने का मतलब क्या है, देखिए बहुत सारे ऐसे फील्ड्स है, बहुत सारे ऐसे जगह है जहाँ पे अभी तक स्टूडेंट्स को इंटरनेट अच्छे से आप बोल सकते हैं फैसिलिटी मिलता है शायद, पर उनको अच्छे से अच्छे कोर्स नहीं मिलता। अच्छा से अच्छा कोर्स के लिए उनको हो सकता है बाहर का कोई यूडेमी हो गया, उसके बाद आप बोल सकते हैं कोर्सेरा हो गया, बहुत सारे ऐसे ऐप्स है जहाँ से उनको पैसा दे के कोर्स खरीदना पड़ता है। हाँ मुझे पता है फ्री में भी आप कर सकते हैं, पर बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको पैसा दे के भी करना पड़ता है। तो वो सब अगर ना कर सके स्टूडेंट्स, अगर आप बोल सकते हैं, यहाँ पे देखिए बोला गया है हाई क्वालिटी moocs स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करने के लिए सोचा जा रहा है, जो अभी तक जिस एरिया में ugc कोर्सेस नहीं बनाए हैं, तो बाहर के जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है उनके साथ मैच करके अभी आप लोगों के लिए moocs हाई क्वालिटी, हाई आप बोल सकते हैं एडुकेशनल आपको moocs तैयार किए जाएंगे। इंडिया का टॉप लेवल के जो इंस्टीट्यूशंस है उनके प्रोफेसर्स ये कोर्सेज आपके लिए तैयार करेंगे। तो एक अच्छा न्यूज़ था, मैंने सोचा डेफिनेटली आपको बोलना चाहिए। आपको कैसा लगा डेफिनेटली मुझे कमेंट करके बताइए। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बोलना चाहूँगा, तो और एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बता देता हूँ। जैसा कि आपको पता था कि सुप्रीम कोर्ट से mha मतलब मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स को बोला गया था university exam को लेके, क्योंकि वो लोग ही सबसे पहले बोले थे फाइनल ईयर स्टूडेंट्स के एग्जाम लेने के लिए। उनको इस टाइम के अंदर फिर से बोला गया था कि आपको डिसीजन लेके हमको 3 अगस्त के अंदर बताइए, पर आज 3 अगस्त होने को चले हैं, पर अभी तक कोई भी इंफॉर्मेशन mha की तरफ से नहीं बोला गया है। हो सकता है कल पब्लिश किया जाए, पर आपको ये डेफिनेटली जानना चाहिए कि mha से कोई भी ऐसा इंपॉर्टेंट चीज़ आपको नहीं बोला जाएगा। फिर से इंटरेस्टिंग ऐसा कुछ जो कि आपको मन में आप बोल सकते हैं बहुत सारा खुशी मिले, क्योंकि mha हो गया, ugc हो गया, mhrd हो गया, अपना डिसीजन में फिक्स्ड है। तो इसको लेके आप ज़्यादा टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है कि क्यों mha से कुछ ज़्यादा बोला नहीं गया। अगर बोला जाए तो बहुत ही अच्छा है, हो सकता है आज रात को बहुत ही लेट हो सकता है या फिर कल को आपको मिल जाए, और अगर ना भी मिले तो आप सोच सकते हैं कि उनका डिसीजन चेंज नहीं होगा, क्योंकि ये क्लियरली बोला गया था ugc की तरफ से सुप्रीम कोर्ट को कि कोई भी सिचुएशन आए, कोई भी कुछ हो जाए, सुप्रीम कोर्ट पे केस चले जाए, पर इस टाइम के अंदर एग्जाम हम लोग कैंसिल नहीं कर सकते। ugc सोच समझ के एक्सपर्ट कमेटी तैयार करके ये डिसीजन लिए हैं, और हमको भी नहीं लगता कि इस टाइम के अंदर वो लोग कुछ अलग बोलेंगे। हो सकता है टेंथ अगस्त को अगर हम लोग ठीक से लड़ पाए, रिजॉइंडर अगर ठीक से हम लोग पब्लिश कर पाए एट्थ ऑफ अगस्त को, हो सकता है हम लोग केस जीते, otherwise ugc will win the case. तो देखते हैं अब क्या होता है, हम लोग वेट करेंगे। सेवेंथ अगस्त देखेंगे क्या होता है, एट्थ अगस्त देखेंगे क्या होता है, एंड टेंथ अगस्त के लिए हम लोग वेट करेंगे। और होपफुली ugc अपना फाइनल वर्डिक्ट जो है वो जान हम लोगों को बताइए जो टेंथ अगस्त है उस टाइम के अंदर। अब देखते हैं क्या होता है, हम लोगों को और थोड़ा दिन वेट करना पड़ेगा। तो वीडियो कैसा लगा डेफिनेटली कमेंट करके बताना, वीडियो अच्छा लगे तो कर देना लाइक एंड शेयर, और अगर इस चैनल पर नए तो इस चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस चैनल में आपको हर एक university update time to time मिलते रहेंगे। तो चलिए ज़्यादा समय नहीं लेते, वीडियो का यहीं पे एंड करते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।